दाइंगल फूज मेजर इज लेस दन नाइंटी डिग्री इस कॉल्ड एक्यूट एंगल ए मतलब होता है चेत्र फार यानि एडिया इससे कहा जाता है आलफा को ऐसे थ्वाशा कर दी जिननीचे तो दोस्तों पिछली वीडियो में हमने इन सभी चीजों के बारे में समझा था तो उसी को आगे बढ़ाते हुए आज के इस सेशन को स्टार्ट करते हैं दखिए अगर इस तरह से जुका हुआ कोन मिले तो इसे नियून कोन कहा जाता है दा एंगल फूज मेजर इस लेस दन न मिले आपको जरूइन है कि इस तरह से आपको यह मिले ठीक जहां भी आपको एल मिले इससे समकोन कहा जाता है यानि नवे डिगरी ठीक और जब इस तरह से मिला इसे अधिक कोन को अंग्रेज में राइट एंगल कहा जाता है अधिक कोन का मतलब जिसका माप नवे डिगरी से से ज्यादा हो यह मतलब होता है च्छेतरफल यानि एडिया इस टाइप का सिम्बॉल आपके मिले इसे कहा जाता है त्रिभूज यानि ट्राइंगल देखिए जब आप मैस के सॉल्फ करेंगे कोश्चन जैसे त्यंद क्लास में त्रिभूज चैप्टर है तो उसमें जब भी क स्य में पढ़ना है जो नाइनहें माद है माध माधिका बहुला कि स्थ होता है तो उसमें डैयक्ट यह सब लिखांब यह लिखांवता था समय्ड़ना कि सिंखमा ठिक और इसका मतलब होता है कि से निई स्कर्स निकलता है यह स्सिंबॉल हम सब्सक्राइब बरे कोष एंध क कोस्ट और यह छोटी कोस्ट चलिए वीडियो करेंगे बढ़ाते हैं और कुछ लाइटिन भासा के बारे में जानते हैं जैसे अल्फा वीटा गामा होता है तब तक आप इसको पॉस्ट कर स्क्रिंशॉट ले लिजिए कर दो ऑफ लेन अब हम पढ़ने जा रहा है लेटिन भासा में वर्ण माला देखिए इससे कहा जाता है अल्फा जो आप अंग्रेज में ए लिखते हैं यह है बस इसको उपर ऐसे थ्वासा कर दिजेगा ठीक हम लोग ऐसे लिखते हैं ऐसे तो यह होगिया अल्फा और यह जो है बीटा हो गया यह आप छोटी बी लिखते हैं तो बी को ऐसे थ्वासा कर दिजें नीचे होगिया बीटा हम लोग ऐसे लिखते हैं नीचे से ऐसे करके ऐसे ठीक और यह होगिया गामा जो आप वाई लिखते हैं उसी को थ्वासे इधा से कर दिजें इधा से ऐसे और यह खीच दिजें ऐस यह हो गया डेल्टा और यह हो गया ठीटा मतलब एंगल को माना जाता है जैसे अगर किसी तिल्भूज में एबीसी में जो एंगल भी है वह साथ डिग्री है हम लोग मान लेते कि ठीटा बड़ाबर साथ डिग्री ठीक आपको इस तरह से समझ लेना है ठीटा का पर्योग बस यहां से एक सिधा पाई खित दीजिए हो गया म्यू यह लेंड़ा यांदि बस वाई जो लिखें उसी को उल्टा ठीक लेंड़ा ऐसे ऐसे कर दीजिए और एक एसे लेंड़ा हो गया और इसके बार में तो जानते होंगे पाई है जिसका मान तीन दसनुल एक चार एक प इस वीडियो को हम यहीं पर खतम करते हैं दो वीडियो में हमने सभी चीन के बाड़े में समझा और भी बहुत सारे चीन है जो आपको अभी नहीं पढ़ना है बाद में पढ़ना हाईर क्लास में तो वह हमने छोल दिया ठीक यह सब आपको तेंस तक काम आजेंगे कुछ- अगली वीडियो में आपके लिए सुधृ करे और अच्छा से अच्छा कंटेंट आपके लिए ला सकें मिलते हैं आगली वीडियो में तब तक क्लिए जय हिंडि